हेलो दोस्तों and welcome to class 10 studies आज हम English के second lesson Mrs. Packletide's Tiger को study करेंगे जिसे लिखा है साकी ने तो फिर चलिए शुरू करते हैं सो भाईयों कहानी की शुरुआत कुछ ऐसी होती है कि एक दिन अचानक जो वारी Mrs. Packletide है उन्हें एक दिन शेर को मारने का मन करता है वो ऐसा नहीं था कि वो एक इस country को एक safe country बनाना चाहती थी लेकिन उसका reason था कि जो उनकी एक rival थी Luna Bimberton उसने एक बार एक Algerian aviator मतलब कि एक pilot के साथ air pill में घूम किया थी तो इसलिए वो मीडिया में च्छा गई थी और मिसेस पैकलिटाइट्स इसको देखके बहुत ज़्यादा गुसा थी इसलिए वो Luna Bimberton को outcome करने के लिए एक tiger को hunt करना चाहती थी मिसेस पैकलिटाइट्स ने तो सपने भी सजा लिये थे कि जब वो एक tiger का शिकार करेगी तो वो Luna Bimberton को tiger claw gift करेगी फिर से वो tiger claw होता है वो एक brooch kind का होता है और उन्होंने एक और सपना सजाया था कि वो कई लंगों को एक party रखेगी जिसमें Luna Bimberton को भी invite करेगी जिसमें tiger का carpet बिचाया होगा और बातों ही बातों में famous हो जाएगी तो दोस्तों जो हमाई मिसस पाकलराइट थी वो हलकी पैसो वाली थी इसलिए वो एक thousand rupees किसी को भी reward करती किसी को भी या किसी भी group को जो उसको tiger का शिकार करने में मदद करते तो उन्ही के पास में एक village था वागे कुछ लोगों ने इस मौके का फायता उठाने का सूचा क्योंकि उस village में एक बुरा सा tiger रहता था जिससे वो villages बहुत चारा परशान हो चुके थे और लूना विंबर्टन को टाइगर चाहिए था इसलिए उन कुछ villages में और मिस्स पैकलिटाइट्स में डील कंफिर्म हो गई सो जो हमारे villagers थे उन्होंने मिस्स पैकलिटाइट्स की मदद करने के लिए उन्होंने जो शेर था उसके आसपास कुछ गोड़ समान देते थे ताकि शेर को खाना मिलता रहे और वो जल्दी उपर वाले के पास ना पहुंच जाए और जो वहां के गाउं की जो और रहते थे वो वापस आके गाना गया करती थी उन्हें गाने को भी बंद करवा दिया गया ताकि शेर आराम से सो सके और उन्होंने एक और काम किया था मिस्स पैकलिटाइट्स के लिए उन्होंने एक प्लाटफॉर्म कंस्ट्रक्ट किया था लीफी ट्री पे ताकि जो मिस्स पैकलिट प्लाटफॉर्म से टाइगर का शिकार कर सकें तो एक दिन एक गोट को बान दिया जो बहुत जोर जोर से आवाजे कर रहे थी तो और उसी का पास प्लाटफॉर्म बना हुआ था तो लूना बिंबर्टन अपनी एक पीड कमपैनियन मतलब एक पीड साथी के साथ जिसका नाम लूइसा मेबिन उसके साथ उस प्लाटफॉर्म में खड़ी होई थी एक राइफिल के साथ सो भाईयों अब आती है टाइगर की एंट्री तो जैसे टाइगर आता है वहाँ पर आके बैट जाता है गोट के पास आती है क्या पता वो इल हो हलका बिमार हो उसके पाद फिर ट क्योंक है जब वह क्लिएर होती है तो अब सबको ऐसा लगता है कि जो मिस्स पैक्रड़ाइट है उन्होंने टाइगर का शिकार कर दिया है लेकिन बाद में जो लूइसा मेबिन है वह उन्हें वह देखती है कि टाइगर गोली से नहीं मरा क्योंकि गोली तो गोट को लगी क्योंकि उन्हें तो थाउजन रुपीज मिल दे थे और मिस्स पैकलिटाइट्स को भी यही लगता है कि जो उनकी पेड़ कंपानें थे लुईसा मैबन वो भी बहुत लॉयल है उनके लिए इसलिए वो भी उनके बारे में नहीं बताएगी लेकिन कुछ समय बाद जो लुईस मैबन है वो मिस्स पैकलिटाइट्स को ब्लाक मेल करने की कुशिश करती है और वो फिर सीधे मुद्धे पे आ के मिसस सब्केलिटाइटस कहती है कि डॉरकिंग के पास एक small cottage है वो उनको बहुत ज़ादा पसंद है तो फिर जो मैं मिसस पैकले टेट्स थी उन्हें उस cottage के लिए Louisa Mabin को money देना पड़ता है अब जित्ते भी लोग थे हो हैरान हो जाते हैं कि जो मैं Louisa Mabin थी वो अचानक से एक house owner कैसे बन गी जो Louisa Mabin थी वो उस house पर tiger lilies उगाती है आपको तो पता ही होगा क्यों क्यों उगाती है लेकिन जो मैं गावन वाइल थी वो एक और चीज़से हरान हो जाते हैं कि जो मिसस पैकले टेट्स थी उन्होंने अपने newfound hobby मतलब की tiger hunting को leave कर दिया था क्यों क्यों समझ गई थी कि tiger hunting हो बहुत जादा expensive और उसमें बहुत जादा पैसे खर्च हो सकते हैं तो भाईयों यहाँ पर हमाया lesson होता है खतम अगर आपको कोई बिक्वेरी है तो मेरे comment box से comment करिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो से like करिए दोस्तों के को सब्सक्राइब करें थैंक यू दोस्तों